ये एक स्पेशल प्रेस वार्ता है जहां पर हमने LPG के सिलेंडर तो रखे ही हैं, चूल्हा भी रखा है और उसमें कंडा भी डाल दिया है और खाली कड़ाही भी डाल दी है, क्योंकि यही सच है आज देश का। आज देश का यही सत्य हम आपके माध्यम से ये मुद्दा उठाने के लिए, देश के सामने देश की आवाज को मुखरित करने के लिए और सोती हुई कुंभकर्ण की नींद की सरकार को जगाने के लिए आए हैं। हम आशा करते हैं कि उनके कान पर कोई तो जूं रेंगेगी, क्योंकि कल इसी मंच से पेट्रोल और डीजल के दामों में जो आग लगी है और सरकार ने उस पर जो मिथ्या, जो पाखंड फैलाने की कोशिश करी है, उसका पर्दाफाश हमने इसी मंच से किया था। और कल ही सरकार ने वो पर्दाफाश हुआ, उनका पाखंड सबके सामने आया, उनका, उनकी विफलता सबके सामने आई और कल ही इस दंभ और अहंकार में चूर सरकार ने रसोई गैस का दाम 25 रुपए प्रति सिलेंडर बढ़ा दिया है। ये बढ़ोतरी अनैतिक तो है ही, असंवेदनशील बहुत है। और इसी के बारे में कुछ लाइन हम लोगों ने लिखी है, आप हमारे पीछे भी उसको पढ़ सकते हैं और वो लाइन आपको 2 मिनट में जरूर हम लोग बोलना चाहेंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, गैस और चूल्हा वगैरह रखा है। महंगी गैस, महंगा तेल, महंगा है चूल्हा चौका, जनता को ठगने का नहीं छोड़ा है कोई मौका, फिर से डाल दिया है तुमने सबकी जेबों पर डाका, अच्छे दिन का वादा करके देते आए धोखे पर धोखा। यही असलियत है इस सरकार की। और इनका पाखंड इतना ज्यादा है कि मैं वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी जी, जो तब गुजरात के मुख्यमंत्री होते थे, प्रधानमंत्री बनने की मुहिम शुरू कर चुके थे, ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट पर 13 जून 2013 को मोदी जी का एक ट्वीट है और वो आप सबके साथ साझा करना चाहती हूं। उस ट्वीट में उन्होंने लिखा है, दिल्ली में बैठी Congress की सरकार महंगाई से त्राही त्राही कर गरीब जनता के घाव पर नमक छिड़कने का काम कर रही है। ये 2013 में भेजने वाले, लिखने वाले मोदी जी ने असलियत में क्या किया, आप लोगों के साथ हम साझा कर देते हैं। थोड़े से फिगर्स भी हैं तो उसको रिपीट करके व्यूअर्स के लिए बताएंगे। आज जब महंगाई से पूरे देश में त्राहिमाम मचा हुआ है, भारतीयों का बजट बिगड़ चुका है, दो वक्त की रोजी रोटी कमाना मुश्किल हो चुका है, मोदी सरकार की सेहत पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। मंदी से जूझते इस देश पर एक बार फिर से महंगाई का प्रहार किया गया है। रसोई गैस के दाम 25 रुपए बढ़ाकर अब आठ सौ उनसठ दशमलव पांच, ऑलमोस्ट 860 रुपए प्रति सिलेंडर दिल्ली शहर में बिक रहा है। देश के अन्य राज्यों में, अन्य जगहों पर दूरी को देखते हुए ये सिलेंडर के दाम कहीं-कहीं हजार रुपए तक पहुंच चुके हैं। और ये एक या दो बार बढ़ने वाले दाम नहीं है, सात बार में दाम दो सौ पैंसठ रुपए बढ़े हैं। नवंबर 2020 में रसोई गैस का दाम जो था उससे 44% बढ़त हुई है। और यहां बताना जरूरी है कि मई पिछले साल से सरकार ने सब्सिडी देना भी खत्म कर दिया है, इक्का दुक्का रुपए कहीं देते हैं, क्योंकि कंट्रोल्ड प्राइस और मार्केट प्राइस को एक कर दिया है और एक करने की वजह से अब सब्सिडी की कोई गुंजाइश नहीं रह गई है। ये इसलिए ज्यादा अनैतिक है और इसलिए ये ज्यादा आप नमक मिर्चा रगड़ रहे हैं घावों पर, क्योंकि इस समय देश आर्थिक मंदी के दौर से गुज-, गुजर रहा है, बेरोजगारी से गुजर रहा है, आय सत्तानबे प्रतिशत लोगों की कम हो गई है, बत्तीस लाख नौकरियां एक एक महीने में चली गई हैं। तो ये नमक मिर्च रगड़ना तो है ही, लेकिन ये सरकार के दंभ, अहंकार, उनकी असंवेदनशीलता का इससे बड़ा परिचय और कोई नहीं हो सकता था। और जब सवाल पूछिए तो सात साल में सत्ता में होने के बावजूद दोषारोपण होगा पहले की सरकारों पर, दोषारोपण होगा राज्यों पर, और दोनों दोषारोपण पाखंड मिथ्या फैलाने वाले गलत हैं। मैं एक बात यहां पर पुरजोर तरीके से बोलना चाहती हूं कि दामों में यह वृद्धि केवल वैश्विक वृद्धि का नतीजा नहीं है, क्योंकि अगर सऊदी अरामको का दाम देखा जाए जिससे कि हमारे LPG cylinder का दाम तय होता है, तो वहां पर दाम 611 डॉलर प्रति मैट्रिक टन है। रुपए और डॉलर का एक्सचेंज रेट उनहत्तर रुपए बाईस पैसा है। अगर इन दोनों को मिलाकर देखा जाए तो सिलेंडर इस समय 600 रुपए पर बिकना चाहिए था। तो 600 रुपए पे ना बिककर 860 रुपए पर सिलेंडर क्यों बिक रहा है, यह सवाल बार-बार पूछा जाएगा कि मुनाफाखोरी आम जनता की गला रेत कर, आम जनता की कमर तोड़कर क्यों करी जा रही है।
महंगाई पर मैं अपनी बात को रखूं उससे पहले कैफी आजमी साहब की दो लाइनें पढ़ देना चाहती हूं, जो मुझे लगता है आज की सरकार और प्रधानमंत्री जी पर बिल्कुल सटीक भी बैठती हैं। कैफी आजमी ने लिखा था, ऐसी महंगाई है, ऐसी महंगाई है कि चेहरा भी बेच के अपना खा गया कोई, ऐसी महंगाई है कि चेहरा भी बेचकर अपना खा गया कोई। ये मैं जोड़ रही हूं अच्छे दिनों का, अच्छे दिनों का अब ना वो अरमान है ना वो सपने हैं, अच्छे दिनों के अब वो ना अरमान है ना वो सपने हैं, सब कबूतर उड़ा गया कोई। ये सच्चाई है। मुझे नहीं मालूम आप में से कितने पत्रकार साथी, मीडिया के लोग दुकानों पर गए। आज सुबह मेरी ही चांदनी चौक विधानसभा के सरायफूस में, जहां पर इस तरह के मिट्टी के चूल्हे बनते और बिकते हैं, आज सुबह वहां पर ये खरीदने के लिए गई। कीमत है ढाई सौ रुपया। वीडियो ट्वीट किया है, महिलाएं वहां पर खरीदने पहुंची थी सुबह सुबह। घर में गैस का सिलेंडर खाली पड़ा है, पता लगा 25 रुपए कीमत और बढ़ गई है, हिम्मत नहीं है, रोजगार नहीं है, कमाइयां नहीं है, इसलिए सिलेंडर भरवाने की बजाय महिलाएं, राजधानी दिल्ली की बात कर रही हूं, बाकी आप अंदाजा लगा सकते हैं दूर दराज के देश गांव में, जहां की माओ की चिंता देश के प्रधानमंत्री को लाल किले से हुआ करती थी कि मां चूल्हे, लकड़ी पे चूल्हा जलाती है, धुएं से आंखें अंधी हो रही हैं। मोदी जी कहते थे किसी ने ना बुलाया है, मैं खुद चलकर आया हूं। अब माएं बुला रही हैं उस गांव में दोबारा से आपको मोदी जी, जिनके चूल्हे, जिनके सिलेंडर खाली पड़े हैं, लेकिन इन चूल्हों को भी वो महिला, आप वीडियो देखिएगा, साफ कह रही है, बार्गेन कर रही है इस मिट्टी के चूल्हे के लिए कि ढाई सौ का नहीं, दो सौ, डेढ़ सौ का दे दो, कमाई नहीं है, घर का सिलेंडर नहीं भरा पा रही और ये भी खरीदना आज उस महिला के लिए मुश्किल हो गया है। अपने चूल्हों को राजनीति, अगर आप सोचेंगे राजधानी दिल्ली में सिलेंडर को छोड़ रही हैं तो देश के हालात आप सोच सकते हैं कि कहां हम जा रहे हैं। चिंता यह है, दुख यह है, ग्यारह महिला मंत्री, बहुत बड़ा हमें कहा गर्व करिए, फक्र करिए, देश में ग्यारह महिला मंत्री, पहली बार इतनी बढ़िया महिला मंत्री मंडल मिला है, खुशी है। लेकिन और खुशी होगी जब वो महिला मंत्री ग्यारह की ग्यारह प्रधानमंत्री जी के पास जाएं, उन्हें मिलें, उन पर दबाव बनाएं कि देश की आधी आबादी, करोड़ों महिलाएं इस समय आपकी महंगाई की मार का बोझ नहीं सह पा रही हैं, उनके चूल्हे बंद हो रहे हैं। तब तो हम देखेंगे इन महिला मंत्रियों का कोई फायदा है। मुद्दों से भटकाने के लिए बेरोजगारी, महंगाई, पेट्रोल, डीजल, गैस सिलेंडर के बढ़ते दामों से ध्यान कहां भटकाया जा रहा है। अलीगढ़ आज हरिगढ़ हो गया, अलीगढ़ आज हरिगढ़ हो गया। देखते ही देखते घरेलू गैस का सिलेंडर हजार पार हो गया। मुद्दे हैं क्या इस देश के? सरकार भटकाने के लिए इन मुद्दों को इस तरीके से, और आज भी आर्टिकल्स छापे हैं कुछ अखबारों ने हिम्मत करके सच्चाई दिखाते हुए कि आज देश में अगर तीस करोड़ LPG गैस इस्तेमाल करने वाले पूरे देश में तीस करोड़ हैं, तो बाईस करोड़ तो यूपीए के समय थे। आप दावा करते हैं कि आपके आने के बाद उज्ज्वला, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत आठ करोड़ पहले फेज में आपने फ्री कनेक्शन दिए और एक करोड़ अब देंगे, कुल मिलाकर नौ करोड़। पता तो करिए वो नौ करोड़ खाली सिलेंडरों को भरवाने के लिए कितनी महिलाएं या गृहिणियां आगे आई हैं। खाली सिलेंडर पड़े हैं उनके घरों पर। पर प्रधानमंत्री जी आज हम सुबह से देख रहे हैं, शायद महंगाई पर, शायद पेट्रोल डीजल LPG गैस के बड़े दामों पर कोई ट्वीट करेंगे, पार्लियामेंट का सत्र चल रहा था, एक जुलाई को दाम बढ़े थे 25 रुपया घरेलू गैस सिलेंडर। 19 तारीख से जुलाई से लोकसभा का सत्र शुरू हुआ। मालूम था कि राहुल गांधी जी साइकिल पर जब निकले हैं महंगाई का मुद्दा लेकर, तो इस सरकार की हिम्मत नहीं हुई संसद के सत्र के चलते हुए एक रुपया भी बढ़ाएं। लेकिन जैसे ही संसद का सत्र खत्म होता है, देश की वित्त मंत्री का बयान आपके हमारे सामने आता है कि पेट्रोल डीजल के दाम तो कम होंगे नहीं। ये कितना भद्दा मजाक है कि आप कहती हैं कि कुछ भी कर लीजिए, सड़कों पर आ जाइए, लेकिन पेट्रोल डीजल के दाम कम होंगे नहीं, और उल्टा LPG गैस सिलेंडर के दाम आप 25 रुपए बढ़ा भी रहे हैं। मुझे लगता है ये लोकतंत्र को खुली चुनौती केंद्र की मोदी सरकार से दी जा रही है। मोदी जी ने अपने भाषण में कहा था, आंकड़ों को याद रखिएगा, आंकड़े याद रखेंगे तो सवाल कर पाएंगे। ये मोदी जी के भाषण में आप सुनिएगा। आज हम भी जनता को कहते हैं आंकड़े याद करने होंगे। 2014 में जब देश में मनमोहन सिंह जी की सरकार थी, उस समय LPG गैस के सिलेंडर के दाम कितने हुआ करते थे? 400 और 500 के बीच में थे जब 2014 में मनमोहन सिंह जी ने सरकार छोड़ी थी। और तब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेल की, कच्चे तेल की कीमतें क्या थी? करिए खुलासा, मैं सबको चुनौती देती हूं। क्यों इस सरकार को चुनौती देने से हम डर रहे हैं?